गुड इवनिक सर, आज हम लोग कौन सा चेप्टर पढ़ने वाले हैं? देखो आज matter and materials के बारे में हम कुछ बताना चाहे हैं matter and materials इसके बारे में तुम कुछ समझो, सीखो, जो कुछ देख रहे हो, इस पर सोचो जी अच्छा देखो ये matter and material ये जो सारा चीज तुम देख रहे हो अपने चारों तरफ जितनी भी चीजे तुमने देखी है अभी तक जिजे तुम टच कर सकते हो, उठा सकते हो, मौर सकते हो, तोर सकते हो यह मारकर है, लिख सकते हो, हैमर है, नेलिंग कर सकते हो, कुछ भी जो कुछ भी चुज तुम्हें दिखती है, इवन तुम्हारा बेंच, गुर्सी, टेबल, जो कुछ भी, यह सभी, किसी ने किसी मेटेरियल से बना हुआ है, सब चीज, जो भी देख रहे हैं, जो कुछ भी आप देख रहे हो, जहां कहीं भी, जहां तक आपकी आँखे जा रही है, निगाह में है, हर चीज, कुछ न कुछ, अलग-अलग मेटेरियल से बना हुआ है, जैसे पीछे वाला पर्दा, यह कुर्सी पर जो तौविल लगा हु सर्ट हम बाहनते हैं, यह कॉटन का है, यह कॉटन के धागों से बना है, मेरे हाथ में यह मारकर है, यह थोड़ा पास से दिखाएगा, हाँ, यह मारकर है, इसे हम लोग ब्लैक बोर्ड पर यूज करते हैं, पर्मनेंट मारकर, यह मारकर जो है, यह भी प्लास्टिक से बना ह अब इसके अंदर यह नहीं बना हुआ है लेकिन पूरा थोड़ा तो आइरन से नहीं बना हुआ है पूरा नहीं बना हुआ है यह जो बना हुआ यह जो पार्जी से हन्डल कोरणे हो इस बना हुआ यह पट्स है तो बना हुआ है और यह बट्सक की बना हुआ है और ये जोने का बना हुगा कि तो हर एक हर एक चीज मेर से मिला हां लग भाग Bernard दोचीज का मतलब कैसे को सकते हो यह जज रहा एग अगल यह यह नहीं आहीं और थी लेग! लेकिन इसमें प्लास्टिक है इसलिए कर सकते हो कि स्कूरूड्राइवर दो चीज से बना है एक प्लास्टिक से बना हुआ है और दूसरा लुहे से बना हुआ है वैसे ही अगर इस हाथ हो रहे कि हैंडल को निकाल दो तो केवल ये आरंका हो गया और ये उट कांगा है और इसी को हटा देते हैं यह किस सी का बना हुआ केवलूट का बना है जैसा हुआ है तो ये जो चैptar से वहंims लोग पढ़ने के वाले हैं देखू इसमें इस प्रोपर्टीज ऑप मेटीरियल क्या है यह सारे चीज़ आज जानना चाहेंगे हलाकि यह चप्टर भरा है लेकिन हर चीज का परिषे इसमें कि जैसे अगर तुम फीगर देखना चाहोगे अपनी किताब का उसको भी देख लो यह फी और एंअअग अफ्रम करने के बाद जातार है यह लोटा यह सेंसे प्र 중ड ही जो ग्लास यह बालू को जो तुमहरा सेंड और में में सिलखन बर्तेत्सा इसे काफी अधिक temperature पर जब हीट करते हैं तो वह मेल्ट कर जाता है मेल्ट करने के बाद उसे हम साचे में डालते हैं तो मुझे ग्लास मिलता है मैंने अभी अभी इनको भी बताया कि जो कुछ भी तुम देख रहे हो वह मैटर ही तो है कुछ भी चाहे वह पानी पीते हो वह भी मेटेरियल है ग्लास मेटेरियल है, जिस चेयर पर बैठे हो मेटेरियल है, जो कपरा पहने हो मेटेरियल है, जो चपल पहने हो भी मेटेरियल है, सब कुछ यहां तक कि तुम्हारा बाल मेटेरियल है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं कि तुम है कोगे कि मेरा दाथ मेटेरियल नहीं है, वो भी पार्ट पेढ़ा संथा कि और पीछे वाला वाला पार्ट ने की सिर्ट ना करा कियों की प्लास्टिक पफेत्टिक प्लास्टिक करें यहां पर तुम्हारा फिंगर लगता है यह दोनों होल पर जब उंगली से दबाओ तो लोगा तो दर्द करेगा लेकिन प्लास्टिक सौफ्ट होता है इसलिए तुम्हें कम पिंच कड़े इसलिए प्लास्टिक हैंडल में लग होता है नधने में इन प्लास्टिक के बनी होती हैं इसका ये प्लास्टिक मेटिरियल अկह इंटनी ऊटारे यहार यह भी तुम्हारा की इसलिए बना होता है यह पेपर है तो गराश से बनता है पौदू से बनता है यह प्लांट प्रॉड़क्ट पेपर पौदे के पत्तियों में जो रेसे होते हैं उसी रेसे से प्यूरिफाइग करने के बाद पौदे यह पेपर बनते हैं अचा तर्लोज यह बलून िरह बलून अधर कंथा अचसो इस अजपर तना उसमें हवा डालोके उत्ना बड़ा हो जाया जितना हवा निकाल जो के उतना चोटा बलून का सफागा यह टे बल है अवए जो टेबल पर हम लोग बैटे हैं यह भी तो है यह टेबल प्लास्टिक का है हाँ यह ब्लास्टिक का टेबल है अच्छा एक बात बता यह जो बैलून में हवा है वो हवा तो मैंट नहीं होगा उसको तो हम देखते नहीं है चुछ भी यूणिवर्स में तो अभी तक सार लोग यह पढ़े कि हमारे आस-पास जितना भी ऑब्जेक्ट हम लोग देख रहे हैं वह अब्जेक्ट जो है वो अलग-अलग material से बना हुआ है, तो इसका मतलब कि material जो है, उसका use करके हम अपने surrounding के सारे objects को बनाते हैं, जैसे आप हमको हथोडा दिखाया है, या कैची दिखाया है, या screw driver दिखाया है, ये सब अलग-अलग material से मिल के बना, जैसे हथोडा एक object है, और वो object metal से और wood से मिल के बना, और आप एक बात और बोले थे कि ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ दो material से ही object बनेगा, ने कोई जरूरी नहीं है, बहुत सारे material से मिलके भी एक object बन सकता है या सिर्फ केवल एक material से भी एक object बन सकता है आप जैसा चाहोगे जिस तरह से चाहोगे अपनी शुर्दाव में साथ एक material, दो material तीन material आप लगा सकते हो कोई ऐसा object दिखाएंगे जो सिर्फ एक material से मिलके बना है यहाँ मैं अभी इसमें से दिखाता हूँ यह लिखी यह glass rod है इसमें केवल ग्लास glass rod है ग्लास का rod हाँ इसमें तो handle भी नहीं है कुछ नहीं है यह केवल CC का बना हुआ है तो मतलब यह object एक material का बना है बिलकुँ थोड़ा दो material का मिलके बना है यह भी आप ले सकते है इसके लेक ही material का बना है लेकिन scale पे लिखा हुआ यह लाक़zeni दूस्तरेना material हो गया Paint हो गया उसमें तो यह दो material का बना है सब कुछ दो materials का है तीन material का बना है लेकिन आपका musi किवल एक material का बना है अचा सर तो आगे और क्या हम लोग पढ़ेंगे इसमें material का definition हाँ material का definition पर यह आपके book में भी दिया हुआ है जर उसको ध्यान से देखिए एक second book खौलने दीजे सर बताईए हम इसको परके भी बता देखिए what are these objects made of यह object किन चीजों से बना हुआ है they are made of of glass, metal, plastic, paper, rubber, etc. all these are different kinds of material जो मैंने आपको बता जितनी चीज बता है सब अलग-अलग तरह की material से बना है these are made of of different kinds of material a material is a substance of which एक second sir, एक बार जरा book पे देखने लिजे बिल्कुल देखने लिजे, इसी केरे सार क्योंकि ऐसा ही रिखना है definition a material is a substance of which a thing is made a thing is made material is a substance of which a thing is made जिसे कोई चीज बनती है wood is a material of which hammer is made iron is a material of which hammer head is made hammer head is made iron is a material of which a screw driver is made here, आपके सामने जो है and silicon is a material or glass is a material of which glass rod is made so definition a material is a substance of which a thing is made वही लाइज आप बोल रहे थे है a material is a substance of which a thing is made कोई भी चीज़, any things which is made out of material these things are made by material अगला टॉपिक क्या होगा सर अगला टॉपिक क्या होगा सर अगला आपको बताएंगे आज आखिर material की प्रोपर्टी क्या क्या है आपको देखने में यह थोड़ा मूर्था नजर आ रहा है हम इसे दवाते हैं तो मूर्था हुआ नजर आ थोड़ा बेंड हो रहा है यह थोड़ा बेंड हो रहा है लेकिन यह थो बेंड नहीं हो रहा है यह भी बेंड नहीं हो रहा है यह भी थोड़ा हो रहा है क्वें है कि वो 1981 होगा यहाष टो आफ इन कि यह बैंड हो रहा है इतना ठेसर यह ज्यादा बैंड हो रहा है जादे जरू träffy आप Ж security की पर्रफिसे तो जैसे कोई अप्जेट ज़ादा बैंड वाना इसका मतलब वह वैसे material से बना होगा जो जादा bend होता होगा हम जब्सारे मेठिल इससा हुई इतुर क्वार या और यहां कि यह बहुत नहीं हो here ओ लेकिन केते बेंद हो रहा है रिश्छा आज है इसके कारण दोनों का यह आखो फेन है इसमेш लोहा का मातरा कम है और इस क्रूप राइवर में ज़ाद है इसमें देंसीटी अधिक है उसके जा देंसीटी छोड़तो ऐसे समझों कि जादे घणा है तो उचादे वो बेंट नहीं करेगा वह भारी भी ज़ादा है वह भारी होगा निश्ची तुरुम से भारी होगा और यह हो जाएगा हमारे चलो हम इस पर चर्चाज कर लेंगे एस मूथ और हाड तो यह हम लोग अभी क्या प्रोपर्टी ऑफ मेटेरियल की चर्चा कर लेंगे इसमें जो जो प्रोपर्टी यह क्या यह आइरन यह scale आपकड़े हैं? यह iron है. यह iron का scale है? तो iron में यह क्या property है? यह hard है. देखो तो, hard है. लेकिन यह तो मुड रहा है? यह मुर रहा है. पूरे भी देख रहा हूँ यह पतला. लेकिन इसी के छोटे भाग को मुर के देखो नहीं मुरेगा. सारा मेटल हाड होता है अब मेटल ज्यादे तर हाड होगा और वैसे मेटल के अलावे और कई चीज तुम्हें देख सकते हो यह बेंड कर रहा है यह मेंटेरियल नहीं यह बेंड कर रहा है तो यह कौन सा चीज तो यह कैसे पता चलता है कि कोई चीद्स हार्ड है और कोई चीद्स सॉफ्ट है आप ऐसे देखो कि जैसे कि यह डास्टर है डास्टर में स्पोंज है तो देखो हम दबाते हैं यह दबता है कि यह हमें चेंज को अपर भाग हैं हम इस पर जो लगा रहे हैं जो दमाब बना रहें इसको अपोज नहीं करता है और यह तो कम अपोज लेकिन कि इसे मौरने की कोसेस करता है नहीं मौर क्या चीज सर इसकी यह प्लास्टिक वाले भाग को अगर हम दबाते हैं ऑद्श का ढखकन हां डंक यह नहीं दब्रा इसका मेण आपोज यह परीवर्तन चंज को अपोज कर रहा है। यह हमारे लोड को आपोरिवका है लेकिन यह नहीं कर रहा है। लेकिन यह चीज तो हम देख के भी बता सकते थे। यह स्पंज जो है वह सॉफ्ट है और जो प्लास्टिक है वहाड है अगर आपको पहले से मालूम है कि यह रवर जो है यह सफ्ट होगा यह प्लास्टिक हड होगा पहले से मालूम एक छोटा बच्चा है उसे नहीं मालूम होता है कि आग में हाथ जल जागा पहली पर जागा हाथ से आप करता है जब उसका हाथ जल जाता तो दुबारा नहीं उसको छोता है क्योंकि लेकि इस केज में जब यह सॉफ्ट है तो आपको पता है एक बार कि यह दूर से तो हम आपको भी नहीं पाचान सकती है हाँ दूर से तो कोई चीज दिखता नहीं चोटा दिखता जब आप देखेंगे इसके बनावट में यह आपको सॉफ्ट है यह हाड है ठीक है और हाडनेस हाड और सॉफ्ट को आप दबा के ही पता सकते हो कि हाड है यह सॉफ्ट है उस पर लोट देके बता सकती हो अच्छा और दो हाट चीज को अगर compare करें तो ऐसा भी होता है क्या कि एक जादा हाड है और एक कम हाड है अब दो हाड चीज है वो एक जादा एक कम है अब इसको ऐसे समझो आप लोग लाई खाय होगे मकर संक्राती में लाई हाँ लाई तो अ अच्छा भी लगता है अब देखिए जड़ा एक लाहा हमारे पासे नफसा रखावगा था मापको दिखा दो यह लाही को बनाते समय खुब दबाया गया है जब इसे खाओगे तो खटखट किया भाजोगी हां अच्छा लेकिन यह लाही जो बनाई गई है वो ठीक से नहीं इसका मतलब है इसमें जो मूड़ी के दाने उसके अंदर में खाली-ाली जगव होगा उसकी बीछ 9 जिसमें खाली जग़ा होगा ठीक से पैकिंग नहीं किया गया उगा बनाते सुबंद। गो है अज जिसमें जदे मुली कुल यह सभी सा मना हुआ है वह जादे अच्छे स तो बहुत हुद तो लेकिन हम लोगों को तो दिखता नहीं है लाई में तो दिख रहा था लाई का यह मोड़ी का साइस काफी बड़ा है लेकिन मालीकूल साइस एल curioscope से मुस्किल दिख भाओंगे माइक्रोज्कोप वह भी उसमें बहुत चोटे चोटे मलिकूल्स होते हैं इसमें करोड़ों मलिकूल्स हो में इसके अंदर लेकिन यहां करोड़ मूरी नहीं हो सकती है, मूरी कि दानी में, ठीक है? तो जाइतना मलिकुल क्लोज से टाइट करके बैक रहेगा उतना हाड होगा लेकिन आपको इतना नहीं जानना है मलिकुल में कितना क्लोज होगा हाड वो है जो परिवर्तन का अपोज करता है वो हाड है जो परिवर्तन का अपोज नहीं करता है वो सौफ्ट है जो लोड को लोड अप्लाई करने पर उसे सॉफ्ट गोलते हैं एक और बात तुम्हें इसे हाड और सॉफ्ट तो समझी के एक स्मूथ और रफ की विचेशा करना चाहा रहे थे स्मूथ और रफ हां कि स्मूथ का मतलब चिकना अब देखो यह टेबल मेरा स्मूथ है लेकि यह तुम्हारा रबर यह रफ है यह स्मूथ नहीं वह तो हम उसको देख के भी बता सकते थे देख के बता सकते थे तो चलो बहुत दूर में रख देते हैं देख के बताओगे नही यह बता सकते हैं अग जिस चीज़ को तुमने पहले कभी नहीं देखा था तो कैसे बताओगी कि रफ हाँ इतना तक तुम बता सकते हो कि जहां अधिक कर दिफरेंस होगा जो बहुत रफ होगा बहुत हिसमूत होगा तब तो तुम बता दोगे लेकिन जो कम का फरुख होगा तो बता नम उस्किन हो जाएगा देख कियोंकि इस पर दाना दाना सा बना होता है इस पर दाने जैसा होता है झार झार्टा सदेंफ के खोर्ड़ा लगता जिए एसमूत होगा जैसे कि कोई भी जी यहम है जबकि यह रफ और दिखा दीकर पैने सिव्द 9 जैसे और ये रफ है उसमें धारी धारी बना हुआ है तो इस तरह से हमने आपको स्मूथ और भी बताया हाड भी बता दिये और सॉफ्ट भी बता दिये हाड और सॉफ्ट लेकिन अब लिखने की बात आएगे तो तुम क्या लिखोगे अगर पूछता है प्रोपर्टी ऑफ मैटेरियल में बическая की बसीदी को लिख सकते हैं हां प्थललेम लिखोगे हाड नेस में लिखोगे हाडनेस में घ्या अब हाडनेस में अभी बताए थे कि छूने पर खुर्दुरा में हils आहाँ डिफनेशन महीं लेखोंगे, hardness is the property of material. hardness is the property of material. हम अभी property of material प्राँ गाँ है. hardness is the property of material due to which due to which it oppose changes. due to which it oppose changes. oppose का मतलब? विरोध करणा. changes का मतलब जो दबाने का बात बोले, उसको बोल रहा है changes. हाँ, नहीं दब है मतलत दबा रहे तो नहीं दबना है तो झाह sapose अब नहीं नहीं दबा रहे तो आपोज कर दिया अच्छा तो अभी एक बार और हम याद दिलवाद करवा दिजिए hardness is the property of material हाँ, जिसके कारण due to which जिसके कारण जिसके कारण डूटिए इट अपोज पानी को हम लोग सब्सक्राइब नहीं हो रहा है और यह शॉफ्ट है यह चेंज हो रहा है तो इट इस नोट अपोजिंग चेंज हाँ ठीक है आप आया समझ अच्छा पानी को हम लोग सॉफ्ट बोल सकते हैं ना हाँ वह लिक्विड है पानी लिक्विड है इसके बार में सॉफ्ट लिक्विड और गयस के बारे मं तो डिसकस करेंगी एक एक पार्ट पर अभी तो के बल मेटिरियर पर हम चर्चा कर रहा है लेकिन हाँ पानी भी आपका मेटिरियर है ठीक है और उसको सॉफ्ट बोल सकते हो कोई अपोज नहीं कर बार में पी बता दिया इस मूथ का क्या को होगे डिफिसन के लिख हूगे इस मूथ इस अपर परपर्टी आफ मेटेरियल हम इस के बाद एसमूथ ने सीज़ प्रॉपर्टी आप मैटेरियल और इसके बाद तो आप हम को समझाये थे की टच करने पर जो खुर्दूरा है व is the property of material, again, smoothness is the property of the material, which does not oppose sliding, which does not oppose sliding, which does not oppose sliding, sliding, or का सकते हो, उसके पास friction कम होता है, तो केला के छिलके पर जो फिसल जाता है, तो वहां पर पोजिशन नहीं होता है, तो केला का छिलका स्मूथ है, और रोड पे चलते हैं, तो उसमें नहीं फिसलते हैं, तो वो रफ है, अच्छा, अच्छा, हमारे बुक में भी कुछ डेफिनेशन दिया कि Christmas का Southern let SGER लेकिन सेंद पेपर को देख सकते हो तुम सैंद पेपर हां सैंड तो रहत होता है रहत का पेपर तो नहीं नहीं देखें अगे अगे बाओ यह ब्लें कहां यह इस लिए संड को चिपकाया हो ऑन रहित पर हाँ इस लिए सेंड बेपर शें का क्वालाकिन है इसको किसी चीज़ को स्मूथ करना होता है कि फिनिस्द करना होता है इससे तुम लस्ट्र प्रॉपर्ट्टि चेक कर सकते। आच्छा ही तो हमारे घर में एक बार कुर्सी बन रहा था तो हम देखे थे। इसको लोग स्मूज करते हैं। से रव करने से यह जो चीज में साइनिंग प्रोपर्टी आईगी उसे हम बोलेंगे लस्चर हम लस्चर पर आगे चलेंगे उसे पहले स्मूथ के बारे में बता देते हैं स्मूथ ने इसका बुक्ला मुच लेकर और और अडिनरी प्राउन पेपर लुक सिमलर बट वन वी टच दें वी फाइंड दा सर्फेस ऑफ दा सेंड पेपर कोर्स अंड शार्फेस अब ब्राउन पेपर स्मूथ इसमें स्पैसली डेफिनिशन तो नहीं दिया है लेकिन यह कहा सकते हैं कि स्मूथ वन एक चीज़ जिसको आप तच करते हो उसमें रफ की फिलिंग आती है उसका सर्फेस चिकना नहीं होता है वह स्लाइड को अपोज करता है जबकि यह स्मूथ है स्लाइड को फैसिलेट कर ढींट है तो अब समझ गए हाथ नेश जधा वography क्राइड को अपोज करता था है इस दूज करता है हां यह बाट हमने डिश्कर्स कर दिया दूसरे पर चलैंड ठीक है इसमें लस्चर एक प्रपार्टि यह। इसको लस्टर नहीं बोलते है सर्ण, लस्टर बोलते हैं, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है लश्चर का मतलब it is a signing property of the material सीधा सीधा का सकते हो signing property हाँ आप बता रहे है signing property of any material signing तो हर चीज को अच्छे से धो देंगे तो चमकने लगता है लेकिन कोई जादे signing करेगा कोई कम करेगा कोई बिल्कुल नहीं करेगा हम आपको दिखाते हैं अभी देखिए यह लोहा है काहा पर वह थोड़ा उसका लोहा यह sign कर रहा है नहीं कर रहा है यह भी तो लोहा है यह sign कर रहा है हाँ वह चमक रहा है अब हम तुर्णा करें को दोनों में जादे लस्टर कॉन होगा वह तो हथोड़ा गंदा है इसलिए हम लोगों को नहीं दिख रहा है चमकते हैं अब यह बता दे को देखो यह अब ही क्या कर रहा है या यह हम इसको इमरी पर से रभ कर रहे हैं उससे क्या होगा उस पोपर की गंदगी को गंदा हट जाएगा तो हम बोलेंगे लस्चरस है लस्चर है इसमें इसका मतब अब यह लस्चरस है इसमें लस्चर प्रपरटी है लेकिन अब मैं दूसरा चीज भी पता रहाँ है इसको देखो मेरा कर रहा हो नहीं तो और गंदा हो गया इसका मतलब यह नॉन। शाइनिक प्रपरटी जिसमें है उस मेटेरियल को हम लस्चरस बोलते हैं और जिसमें नहीं है उसे नॉन लस्चरस बोलें के ठीक है ठीक है तो जो चमकता है चमकने वाला प्रपरटी को लस्चरस बोलते हैं और जो नहीं चमकता है उसको नॉन लस्चरस बोलते हैं तो लस्च यह इसके बाद हमारे उसमें तो दो मतका बना हुआ है तो मतलब एक मतका मिट्टी का बना हुआ है और एक मतका मेटल का बना हुआ है मेटल रहो इसले एक क्रती का मैटल वाला चमक रहोगा इसलिए एक लर्लस्च अच्छा एक और अगरा पाठे हमने आपको ए स्मूठी किये ते हाप राफ Rough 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 or smooth Hard and soft hard and soft violent Hard and soft and Mod rough उसके बादा भी हम लोग maison पोल। Charge Niye अच्र कर लोग लोगा है अच्छा एक बीजमना है शो मे् पॉलिस मारते हैं तो चमकता है रोत तो बोcake है रोला सण हुआ किनि मेरा काहने का मतलब tie नहीं होगा आप विडियों पॉलिस चमक नहीं है वह डाधे कि इस लिए और जूता के ऊपर जब सब्सक्राइस लगा दिये अगला अगला प्रॉपर्टी क्या है सर मिटे ओडर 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 जजवाला अगला पास तो सेंस्ट ऑर्गन है हमारी नांक हम उससे सुमते हैं तो अगर कोई एस प्रेप लगाता है यह कोई पर्फ्यूम से लगाता था आप अच्छा कुस्बू आ रहा है अच्छा कुस्बू और कहीं सलफर डाइक साइड है भूसर रहा है वही सरने का इसमेल आता है तो बैड श्मेल है थैक है तो हम में श्मेल का जो इसमों थे वहींन कुस्बू या बद्बू एसका जी जेकता है तो इसका भी डिश्यूम थे व्यसेंग ethirm होट वही सिता खता है कोई मैटेरियल नहीं दबता है कोई मैटेरियल छिकना पाइसा अलग घृणग में तो हुई है लेकिन वह कहना नहीं होता है तेस्ट अलग अलग है समये वीलोक अलग अलग होता है फुर्टलों की खाने में हां अच्छा तो टेस्ट हो गया कुछ मेंटेरियल जितना मेंटेरियल है सब का अपना अलग-अलग टेस्ट है सुगर खाओगे तो वह मीठा है और उसी की जगा एक हरी मिर्ची तोर के खालो तो दोनों कान से धुए निकल जाएंगे हां यह है यह वह सब की मेंटेरियल होता है है हां नयुकिन पता है हमको मेंसे बहुत कम बजन मेर्य कवेंट समय शल्डशाक MA मतलब इस सब मेंटेरियल हमें होता ही हो तो यही आपको टेस्ट हो गया अब हम व्यट क्या अभी कर्षा कर लें हमतोब पता है में चीज यहीं जिसते यह प्लास्टिक कई दर्वएं क्लूंगAL disse यह भारी बनाँ है यह उत्र सिंड़ जरेक्ट suck यह प्लास्टिक अलगे यह लोगाbula Alrighty अध्य प्लास्टिक वाली तर्वakt इए यह वह एड़े यही था भड़ी है उसे अच्छा तो यहीं तक था क्या सर प्रोपर्टी ओफ मेटेरियल यही था अब हमको डिसकस करना करोगे आगे तो हम पढ़ाएंगे मैट नाई नाई अब हम पहले आपको इतना दोरा देते हैं उसके आदम का लाइनी पढ़ने तो प्रोपर्टी ओफ म फिर हम लोग पढ़े टेस्ट अच्छा टेस्ट बुरा टेस्ट फिर हम लोग पढ़े वजन हलका भारी इतना ही तो पढ़े और यह जान लिए कि हमारे चारो तरफ जितना भी मेटेरियल है जितना भी अबजेक्ट है जितना भी अबजेक्ट है सब कुछ ना कुछ मेटेरि तब जा रहे हमां ठीक, ठीक